हेलो फैमली कैसे आप लोग सब ठीक से हैं मैं भी ठीक हूँ और तोड़े आम टॉकिंग एबाउट नेख हम जो हमारी बैक में यहां पर थोड़ा सा निकला हुआ हो जाता है ना पॉस्चर ऐसा हो जाता है कर्ब की तरह उसके बारे में बाद करने माली हूँ जो की बाफेलो ह हम नेख हम के नाम से जाना जाता है तो यह होता क्यों है इसका में क्रीचन है हमारा पॉस्चर आज की कंप्यूटर वर्ड में ओल तिंग्स और डिवाइज हम ऐसे करके बैंड होके देखते हैं तो उस वजह से यहां पर कर्ब जैसा सीफ होने लगता है यहां के मसल्स वीक ह क्यों होने लगते हैं सेटाम कोटा कि झाल तैनक में होता है हुआ श्ट्रेट सोल्दर हमें ने रहने से जुप कर से बैठने से और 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 अज के टाइम पर फैट место हमार्थ Leto स lle ॕि यमश्चर वान श्चर पर बता हो जाता है तो उस हुजए से फी रचति तो उसको हम कैसे ठीक कर सकते हैं, उसकी कुछ 4-5 एक्सरसाइजेस हैं, जिसको आप continue करेंगी, तो आपको effect दिखने लगेगा, तो इसमें सबसे important है YWTL exercise, जो हमें posture बनाना है, YWTL लिखना है, है ना, और जो solar की एक्सरसाइजेस हैं, आप इंको देखिए, और आप ऐसा करन तो आप लेगा, thank you so much, how do I know about these exercises, because one of my family member is a gym trainer, तो मैंने उचसे पूछा था, ये problem आज कोछ बहुत ही normal or common हो गई है, तो उसके लिए ये posture करना, पहली चीज़ हम को straight रहना है, अपना posture सोधाना है, और फिर ये exercises करना है, ठीक है? इसमें हाथ इस्ट्रेट रखके सोल्डर की मुवमेंट करनी है clockwise सारी एक्सराज़ टैन टाइम्स करिए इसमें कमर पे हाथ दो टैप से रख सकते हैं एक ऐसे और एक ऐसे फिर हाथों की ऐसे मुवमेंट करनी है टैन टाइम्स ओके देन ये सिम्पल एक्सरसाइज है नी को टैच करने की ट्राई करना है और दूसरा हाथ बैंड करना है ये भी टैन टैम्स बिगिनर्स को फिर वाई डवलू टी एल ये वाई का पोस्टेर है वाई का पोस्टेर को 30 सेकंड रख के देखना है फिर ये डव्यू इसको भी 30 सेकंड रखने देन टी देखो हैंड से टी बना है और ये एल इस्ट्रेट रहने चे ये हैंड बैंड नहीं होना है ऐसा 30 सेकंड के लिए ठीके अब इस हाथों को पीछे खीशते हुए सांस को लेते वे ऊपर छोड़ना है गर्दन ऊपर जाने पर सांस छोड़ना है और हाथ केंचना है सोल्डर पर चोड़ना चाहिए नेक का मूवमेंट पारवर्ड वैकवर्ड साइड बाई साइड करना है 10-10 टाइम्स यह मैं पहले भी और एक्सरसाइज में बता चकी हूँ कि यह करना है अभी यह सोल्डर की मूवमेंट बिकाज हमारा पॉस्टर टिक नहीं होता है हम बेंड होके रहते हैं उसके लिए और यह इस सोल्डर की एक्सरसाइज पहले बताई थी वही वाली उसके बाद हाथों को लाइक स्विमिंग के तरह सरकल में घुमाना है टैन टैम से भी और वाल पूसब करना है हाथों को सोल्डर की सीथ में उससे थोड़ा सा चोड़ा में ले सकते हैं वाल पे रखिये और डिवाल से टच नहीं होना है डिवाल की तरफ पुस करना है यह इस तरीके से करना है लेगिनर्स के लिए इसमें ज़्यादा कुछ प्रॉब्लम नहीं होती है इजी लिए हो जाता है ठीक है थेंक्यू